हेलो दोस्तों, आज हम आपके सामने नींबू का खट्टा अचार बनाने जा रहे हैं। इसका देखिए, हमने ये लिए हैं आधा किलो नींबू, जो हमने इसको धो लिया है और इसको साफ़ कर लिया है। और अब हम इसको इस तरीके से आधा आधा पीस काट लेंगे। अगर बड़ा नींबू है तो इसके आप तीन पीस भी कर सकते हैं। और इसको सभी नींबू को हम इस तरीके से काट लेंगे। अब हम इसको सारे नींबू को इस तरीके से इसमें एक बॉल में निचोड़ कर रख देंगे। सारा इसमें जूस निकाल लेंगे इसका। देखिए, ये हमने मसाले लिए हैं। अजवाइन जो हमने दो चम्मच ली है हमने, ये उसको पीस लिया है बारीक। और ये लिया है हमने काला नमक, ये भी दो चम्मच लिया है। ये लिया है सफ़ेद नमक, और इस ये लिया है हमने ज़ीरा, ये भी दो चम्मच है। ये ली है काली मिर्च, इसको भी हमने पीस लिया है। ज़ीरे को भी पीस लिया है। और इन सबको हम पीस कर मिला लेंगे पीसी हुई को इस तरीके से। देखिए, हमने इसको मसाला इस तरीके से लगाएंगे। सब इसका रस निकाल लिया हमने नींबू का, और इसको मसाला इस तरीके से भरकर और इस तरीके से इसमें जार में लगा एक एक नींबू में मसाला लगाकर रखते रहेंगे इस टाइप से। देखिए, हमने सब नींबुओं में मसाला भर दिया है। अब हम इसमें ये मसाला, ये इसका जूस डाल देंगे इस तरीके से। छन्नी में छान लेंगे ताकि बीज अंदर ना जाएं। देखिए, थोड़ा सा मसाला हम इसमें और डाल देंगे ऊपर से, वो इस तरीके से हम ये अचार तैयार कर लेंगे। देखिए हमारा ये अचार अब बन के तैयार हो गया। इसको हम दस पंद्रह दिन के लिए धूप में रख देंगे, तब हम आपको दिखाएंगे कि ये अचार किस तरीके से गलकर तैयार होता है। देखिए ये हमने दस पंद्रह दिन के बाद इस तरीके से ये तैयार हो चुका है। देखिए कितना लाजवाब लग रहा है। इस तरीके से आप बना कर देखें कि बहुत ही खाने में लाजवाब है ये। अगर अगर आपको हमारी ये रेसिपी पसंद आई हो इसको तो इसको लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करना ना भूलें।